So welcome guys to my YouTube channel study live 100। तो आज आप सबके लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ, जो कैंडिडेट्स EPFO SSA की तैयारी कर रहे हैं और फ़ेज़ थ्री का वेट कर रहे हैं, तो उनकी ज्वाइनिंग होने वाली, उनका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद उनकी ज्वाइनिंग होगी। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने मुझसे ये रिक्वेस्ट किया था कि सर आप एक वीडियो बनाएँ प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ को लेके कि क्या क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मांगा गया था, कौन कौन से मेडिकल टेस्ट हुए थे, पुलिस वेरिफिकेशन हुआ या नहीं हुआ। तो मैं आप सबके लिए एक बहुत अच्छी वीडियो लेकर आया हूँ। जैसा कि आपको पता ही है, मैं मेरा नाम अमन प्रकाश है और मैं A R forty forty eight rank था मेरा, और मैंने फाइनली ज्वाइन कर लिया है E P F O office, zonal office में हम मेरा पोस्टिंग हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों अपनी वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने पहले भी वीडियो में बता दिया था इस एग्ज़ाम टाइमलाइन के बारे में, जो हमारा एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था ए एस ओ का, तो उसमें मैंने ये सारी चीज़ें डिस्कस की थी। मैं फिर से आज बहुत सारे कैंडिडेट्स न्यू होंगे जो देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो उसके लिए मैं फिर से एक आपको ब्रीफ ओवरव्यू दे देता हूँ। तो, तो हमारा जो एग्ज़ाम फ़ेज़ वन का कंडक्ट हुआ था, आपको पता ही है थर्टी फर्स्ट जुलाई को हुआ था, और फ़ेज़ वन का रिजल्ट फिफ्टीन अक्टूबर को आया था, काफ़ी लेट हुआ था। उसका फ़ेज़ टू जो कि मेंस का एग्ज़ाम था, उसका एग्ज़ाम जो कंडक्ट हुआ सेवन्थ नवंबर को कंडक्ट हो गया था, और फिर फाइनली ट्वेंटी सिक्स नवंबर को रिजल्ट आउट हुआ और फाइनली मेरा उसमें नाम आ गया था दोस्तों। तो उसके बाद काफ़ी लंबा वक्त हमें वेट करना पड़ा था। जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे, जो दो सौ चालीस कैंडिडेट्स, उन सबको काफ़ी लंबा वेट करना पड़ा था पहले मेल के लिए, फर्स्ट मेल फ्रॉम EPFO। तो उसकी बात कर लेते हैं दोस्तों, जो कि है प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ टाइमलाइन की, मैंने दिखा दिया, आप स्क्रीन पे देख लें इसको। इसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो जो पहला मेल आया था डी आर असिस्टेंट मेल, जिसको हम बोलते हैं direct recruitment assistant mail from EPFO, जो कि हेड ऑफिस से आया था हमें दोस्तों, वो फोर्थ फरवरी को था। ट्वेंटी सिक्स नवंबर को डिक्लेयर हुआ था रिजल्ट, और दिसंबर जनवरी के बाद फाइनली फोर्थ फरवरी को एक मेल आया था। तो उसमें कोई करेक्शन मेल था दोस्तों, उसको करेक्शन करना था, उसमें एक पॉइंट पे कुछ एरर था। तो उसके बाद उन्होंने फिर से एक मेल सेंड किया हमें नाइनटीन फरवरी को करेक्ट करके, जो कि मैं दिखाने वाला हूँ कि कौन सा मेल था। आपको सब कुछ दिखाऊंगा मैं आपको, जो जो मेल मुझे आया था, ताकि आपको क्लियर एक व्यू पिक्चर मिल सके उस चीज़ का। उसके बाद जो डीवी का जो मेल आया था, मेडिकल मेडिकल का मेल आया था हमें जोनल ऑफिस से दोस्तों आया था, वो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को आया था। ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को मेल आ गया था। और फिर हमारा डीवी जो कंडक्ट हो गया था सेकेंड मार्च को मेरा डीवी कंडक्ट हो गया था, कोलकाता ऑफिस में मेरा डीवी कंडक्ट हुआ। उसके बाद जो उसी दिन हमें लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस भी हमें दे दिया गया था सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ डीवी के बाद। उसके बाद फाइनली आप देख सकते हैं कितना लंबा वक्त था दोस्तों, अराउंड सिक्स मंथ सिक्स मंथ्स के बाद हमें ज्वाइनिंग का मेल आ गया फाइनली। तो बहुत दिन से हम वेट कर रहे थे ज्वाइनिंग मेल के लिए, हमने काफ़ी स्ट्रगल किया था इस चीज़ के लिए, बहुत कोशिश की तब जाके ये ज्वाइनिंग मेल आया हमें। और फाइनली ज्वाइनिंग डेट जो दी गई हमें फर्स्ट सितंबर, ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर तक हमें ज्वाइनिंग डेट दी गई और मैंने फर्स्ट सितंबर को ज्वाइन कर लिया, जैसा कि मैंने आप सबको बताया भी था पहले के वीडियोज़ में। तो अब हमारा ट्रेनिंग अभी जो फ़िलहाल हमें ऑन जॉब ट्रेनिंग दी जा रही है, अब उसके बाद ट्वेंटी एट सितंबर से हमें ऑनलाइन ट्रेनिंग दी जाएगी। पहले ऑफलाइन डिसाइडेड हुआ था, बट क्योंकि ऑफलाइन कोविड की वजह से अभी बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो अभी भी ऑफलाइन ट्रेनिंग पॉसिबल नहीं है, you know, इसलिए उन्होंने ऑनलाइन ट्रेनिंग की फैसिलिटी दे दी हमें। तो जिसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा कि फाइनली जब मैंने ऑफिस ज्वाइन किया तो किस तरह का प्रोसीजर रहा हमारे साथ, किस किस तरह का I mean को, कौन कौन सा प्रोसेस किया गया और क्या फॉर्मेलिटीज़ की गई, तो उन सब के लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। तो इस वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्टिंग से एंड तक देखें ताकि आपको सब कुछ का एक क्लियर आइडिया मिल सके। तो डी आर असिस्टेंट मेल जो आया था हमें, उसमें जो बताया गया कि ये देख सकते हैं स्क्रीन पे आप, इस तरह का कुछ था कि जो प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ होंगी वो किस तरह की होंगी, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या मांगी जाएंगी, मेडिकल एग्जामिनेशन से रिलेटेड बातें की गई थी और उसके बाद प्रेफरेंस ऑफ पोस्टिंग हमसे मांगा गया था दोस्तों। तो इस तरह आप स्क्रीन पे देख ही सकते हैं। मैं आपको वो मेल दिखाता हूँ दोस्तों, हाँ वो मेल आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। ये तो ये ये वाला एक मेल है फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरह का हाँ वो मेल था, ये देख सकते हैं। हमें H H R M office से आया था, जहाँ पे प्री स्टेज वन में pre appointment formalities of verification of original documents, filling up and submission of attestation forms के बारे में बताया गया था, जिसमें कि हमें डिफरेंट डिफरेंट जैसे कि आधार कार्ड का कॉपी, पैन कार्ड का कॉपी भरना था। फिर हमें प्रेफरेंस ऑफ चॉइस देना था अपना कि हमें कौन कौन से, हमें तीन चॉइसेस मांगे थे कि किस किस आप स्टेट में आप चाहते हैं पोस्टिंग, उसके अकॉर्डिंग आप डालें। उसके बाद ये दिया गया। उसके बाद हमें फ़ोटो के प्रिंट आउट्स देने थे उसमें। उसके बाद ये दिया हुआ कि डीवी में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे आपको, उसके बारे में दिया गया था। फिर थर्ड में बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा हम लोगों का, वो दिया गया था। तो ये ये सारी चीज़ें दी गई थी। उसका स्टेज टू मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, स्टेज थ्री में issue of provisional final letters of appointment होगा। तो इस तरह कुछ हमें वो मिला था। उसके बाद ये एक दिया गया था कि ओथ जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को हमें देना पड़ता है वो है। उसके साथ ही मेडिकल डिक्लेरेशन देना पड़ा हमें। ये सब हमें अटेस्टेशन फॉर्म में फिल करके हमें उन्हें मेल करना था दोस्तों। तो हमने उन्हें फिल फिल करके इसका प्रिंट आउट निकाल के फिर हमने फिल कर लिया, उसका फिर इसका स्कैन करके हमने उनको मेल कर दिया। जो उन्होंने मेल आईडी हमें दिया था हमने वहाँ मेल कर दिया उन्होंने उनको। ये दिया हुआ है कि कहाँ कहाँ जोनल ऑफिसेस हैं इंडिया में, तो ये आपको लिस्ट वैसे भी पता ही होगा, आप देख लेंगे, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लें इसका। वैसे तो आप एस एस ए हैं तो आपको रीजनल ऑफिस ज्वाइन करना है। ये कुछ इस तरह का है दोस्तों, जहाँ पर आपको फ़ोटो अपना फिक्स करना था। उसके बाद सारी डिटेल्स आपको मांगे गए थे।
आपको जो एजुकेशन डिटेल्स हैं वो दिया गया, आपका फादर मदर के डिटेल्स मांगे गए थे आपसे, कहाँ कहाँ आपने एजुकेशन लिया है उसके बारे में बताया गया था। तो आपको यहाँ भी दिया गया था कि कोई केस तो नहीं है आपके ऊपर। तो ये सब चीज़ें आपसे भी मांगी जाएंगी, प्रोबेबली आपका भी कुछ इस तरह का ही होने वाला है। और ये एक हमें दिया गया था कि आपने कहीं जॉब की है, अगर आप जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी तो उसका आप अपना डिटेल्स दें। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप प्रेफरेंस ऑफ पोस्टिंग दिया गया था, होम सिटी आपका मांगा गया था और जो चॉइसेस आपसे मांगी जाएंगी। तो कुछ इस तरह से आपको भी मांगा जाएगा दोस्तों। ये हो गया। उसके बाद ये हमने फिल कर दिया और हमने उनको हेड ऑफिस को मेल कर दिया। फिर जो आपको बताया था मैंने कि ये होने के बाद डीवी का जो मेल आया था जोनल ऑफिस से, हमें डीवी का मेल आया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या मांगा जाएगा, वो तो हमें पहले ही बता दिया गया था। और ये कुछ डीवी का मेल है, इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे ये दिया गया था, जो कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर फरवरी को आ गया था। और हम मेरा डीवी जो था सेकेंड ऑफ मार्च को कंडक्ट होना था जोनल ऑफिस कोलकाता में। तो वहाँ पे ये मांगा जाएगा आपसे, आप ध्यान दे दें, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका दोस्तों, ये बहुत काम आएगा आपके। जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपकी, जैसे कि आपने टेंथ पास किया है, ट्वेल्थ पास किया है, ग्रेजुएट हैं आप, तो उन सब का आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास और प्रिंट आउट भी होना चाहिए उसका, टेंथ का, हाई स्कूल का, जो भी आपके इसके पास है। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ होना चाहिए आपके पास, जैसे टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट भी वर्क करेगा आपके लिए, या फिर डेट ऑफ बर्थ का आपके पास ओरिजिनल सर्टिफिकेट है तो वो भी वर्क करेगा आपके पास। उसके बाद आपको जो अटेस्टेशन फॉर्म है जो हमने मैंने दिखाया कुछ देर पहले, वो मुझे ले जाना था डीवी के टाइम पे। उसके बाद जो भी फॉर्म्स थे ये सब फॉर्म्स आप पढ़ सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी या आपने कोई रिजर्वेशन लिया है नॉन क्रीमी लेयर का, ई डब्ल्यू एस का, तो आपको एक प्रॉपर कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए उसके लिए। वहाँ पे आपको शायद टाइम ना मिले, इसलिए आप पहले इन चीज़ों को चेक कर लेंगे। एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट है, अगर आप आपने एज रिलैक्सेशन लिया है दोस्तों, अगर आप ओ बी सी से हैं या आपने आपकी एज ज़्यादा थी और आपने एज रिलैक्सेशन लिया है तो उसका आप देंगे सर्टिफिकेट। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी सर्टिफिकेट मिस नहीं होना चाहिए। अगर आप कहीं ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं या किसी गवर्नमेंट जॉब में आप काम कर रहे थे, इवन आप प्राइवेट जॉब में काम कर रहे थे, तो उस उसका रिलीविंग लेटर लेके जाना पड़ेगा आपको। उस वक्त यहाँ पे उन्होंने रिलीविंग लेटर लिख दिया था, बाद में उन्होंने इसी जो करेक्शन करके बाद में जो मेल दिया था वहाँ पे उन्होंने कहा था कि हमें एनओसी देने से भी चलेगा, तो आपको ज़रूरत नहीं है कि रिलीविंग लेटर ही होना चाहिए, एनओसी भी आपके पास होगा, आपके प्रेजेंट जो सर्विंग एम्प्लॉयर है उसका, तो आपका काम बन जाएगा दोस्तों। उसके बाद ये सारी चीज़ें हैं जो आप देख ही सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने उनको हमें डीवी के टाइम पे ही फिजिकल फिटनेस का जो फॉर्म है, मेडिकल फिटनेस का फॉर्म है, वो हमें लेके जाना था साथ ही। तो ये मेडिकल फिटनेस टेस्ट है। तो जोनल ऑफिस ने हमें पहले ही कह दिया था कि जो हमें हमें जो मेडिकल टेस्ट कंडक्ट होंगे, हमारे जो जो जैसे हम जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रिसाइड कर रहा हूँ, मैं रह रहा हूँ, वहाँ पे जो आ, मैं दिखाता हूँ आपको वो मेल ताकि आपको हेल्प मिल सके। तो ये एक मेल था जो हमें आया था। जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा उसके पास जो भी सदर हॉस्पिटल्स होते हैं जैसे कि मैं मिदनापुर से था, वेस्ट बंगाल मिदनापुर, तो वहाँ पे सिविल सर्जन जो भी आपके chief medical officer of health होते हैं, आपके हर, आप जिस भी गांव में या शहर में रिसाइड कर रहे हैं वहाँ पे एक सिविल सर्जन या चीफ मेडिकल ऑफिसर होता है। वहीं से हमें कहा गया था कि आप मेडिकल टेस्ट करवा के लाएँ, मेडिकल फिटनेस फॉर्म लेके आएँ और हमें डीवी के टाइम पे वो फिटनेस फॉर्म सबमिट करना था। जैसे कि वेस्ट बंगाल का कुछ इस तरह का सीन था, बिहार में भी कुछ इस तरह का बताया गया था। चंडीगढ़ का जहाँ तक मुझे पता है, चंडीगढ़ में कैंडिडेट्स को एक पार्टिकुलर हॉस्पिटल का नाम बता गया, बता दिया गया था और सारे कैंडिडेट्स को वहीं से अपना फिटनेस फॉर्म लेना था। दिल्ली में भी एक हॉस्पिटल लेडी हार्डिंगे हॉस्पिटल का नाम बता दिया गया था उन्हें और वहीं से उन्हें फॉर्म लेना था, फिटनेस फॉर्म। तो कुछ इस तरह का मुझे दिया गया था। मुझे इस तरह ये चीज़ जो था मुझे डीवी के टाइम पे मेडिकल फिटनेस फॉर्म लेके जाना था। तो कुछ इस तरह का होगा आपके साथ भी। कौन कौन से टेस्ट हमें कंडक्ट करवाए गए थे हमारे को, ये डिपेंड करता है कि वो आप पार्टिकुलर हॉस्पिटल में कौन कौन से टेस्ट मांगे जा रहे हैं सी एम ओ एच के द्वारा। अगर आप अगर आप दूसरे स्टेट से हैं तो आपको कुछ और मांगे जा सकते हैं। जैसे कि मैं मिदनापुर में था तो मुझे ज़्यादा टेस्ट मुझे ज़्यादा टेस्ट नहीं करवाए गए थे। तो जो मुझे टेस्ट करवाया गया था वो आई टेस्ट था, कलर ब्लाइंडनेस का था, यूरिन का था और ब्लड का, तीन टेस्ट ही मुझे कंडक्ट करवाए गए थे। तो it depends upon the it depends upon your C M H, जो भी आपका होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी ये सारे टेस्ट मैंने जहाँ से पता किया अपने दोस्तों से, जिन जिन लोगों ने भी सिलेक्शन लिया है तो उन सारे लोगों ने ये टेस्ट करवाया अपना अपना। तो एक गर्ल्स के लिए एक है ये, फीमेल फीमेल्स के लिए टेस्ट है जाइंट टेस्ट, ये आपको पता ही होगा, तो गर्ल्स को पता होना चाहिए। तो ये टेस्ट करवाया गया था सबके साथ। आप बहुत सारे कैंडिडेट्स को डाउट हुआ कि अगर आप उस वक्त फेल कर जाते हैं या आपका फिटनेस फॉर्म, आपको मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आती है, आपका बीपी हाई है या बीपी आपके इस रेंज में लाई नहीं करता है, तो क्या आपको मौका मिलता है? हाँ डेफिनेटली फ्रेंड्स, आपको फिर से बुलाया जाएगा, आपको एक दो दिन का टाइम दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि आप फिर से अपना टेस्ट कंडक्ट करवा के लाएँ, तो आपको इनफ टाइम मिलता है। ऐसा नहीं है कि डीवी के टाइम पे अगर आप प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे तो आपको वो निकाल दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको फिर से टाइम दिया जाएगा ताकि आप बाद में मेडिकल फिटनेस फॉर्म सबमिट कर सकें। तो कुछ इस तरह हुआ था कि सब कुछ सक्सेसफुल कंप्लीशन जो हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का हो गया था। उसके बाद उन्होंने मुझे इनिशियल लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट दे दिया था, जो कि प्रोविजनल लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट भी था, offer of acceptance. So finally offer of acceptance मुझे उस दिन मिल गया था सेकेंड ऑफ मार्च को। उसके बाद जो भी चीज़ें हुई थी जो मैंने बताई दी आपको, इस ये देख सकते हैं। कंप्लीट तो हमारा सेकेंड मार्च को ही हो गया था, बट उसके बाद काफ़ी लंबा वक्त लग गया हमें फाइनल मेल आने में। हाँ, एक चीज़ मैं भूल गया दोस्तों, पुलिस वेरिफिकेशन की बात कर लेते हैं। पुलिस वेरिफिकेशन की बात कर लेते हैं, पीवीआर जिसको पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट भी बोलते हैं। ये हमारा तो जो पीवीआर जो पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट है, ये अभी तक हमें पता है नहीं, कैंडिडेट्स को भी नहीं पता है कि उनका पुलिस वेरिफिकेशन हुआ है या नहीं हुआ। जहाँ तक मुझे पता है ये बाद में भी कराया जाता है, ज्वाइनिंग के बाद भी पीवीआर कभी भी करा सकते हैं वो। मेरे घर पे पुलिस या मेरे आसपास पुलिस ने वेरीफाई किया है कि नहीं किया, ये हमें नहीं बताया गया है। तो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल होता है, वो सिक्रेटली आपके आपके बारे में वेरीफाई करते हैं, वो आपके घर डायरेक्टली जाके पूछताछ नहीं करते, इंक्वायरी नहीं करते। तो इस चीज़ के लिए आप इतना परेशान ना हो, उनको जो इंक्वायरी करनी है वो कर ही लेंगे। बस आपको ध्यान रखना है कि आपके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल केस या इस तरह का कोई भी केस नहीं होना चाहिए, पुलिस केस, अदरवाइज़ आपको भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये चीज़ें सारी चीज़ें हैं जो कि मैंने आपको डिस्क्राइब कर दी हैं अपने प्री ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ के बारे में। आपके कोई भी डाउट्स अगर हैं इसके बावजूद टेस्ट को लेके या आपके कमेंट आपको कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, किस तरह का उसमें कंडीशन होगा, तो उसके लिए आप कमेंट करें या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ पे अपने अपने डाउट्स को पूछ लें। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों लाऊंगा आप सबके लिए वो पोस्ट ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ होगी, क्योंकि आपको पता ही है कि मैंने फर्स्ट सितंबर को ज्वाइन कर लिया है फाइनली जोनल ऑफिस में। तो किस तरह मेरा फॉर्मेलिटी वहाँ पे किया गया, ट्रेनिंग किस तरह की दी जा रही है हमें, और हम मेरा फर्स्ट डे जो ऑफिस में था वो क्या क्या मिला मुझे, क्या क्या फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं, तो बाकी चीज़ों के बारे में मैं डिस्कस करूँगा आप सबके साथ। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, study live 100. मैं बस इन्फॉर्मेशन की वीडियो नहीं देता हूँ दोस्तों, साथ ही साथ मैं आपको स्ट्रैटेजीज भी बताता हूँ, प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, एग्ज़ाम में किस तरह आपको पेपर अटैम्प्ट करना है क्या, क्योंकि मैंने और भी एग्ज़ाम्स क्लियर किया है, जैसा कि आपको पता ही होगा मैंने एक एग्ज़ाम नहीं काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स क्लियर किए हैं। तो मैं आपको कि बहुत सारा अच्छा अच्छा आइडिया दूंगा आपके सिलेक्शन के लिए। अगर आप दूसरे एग्ज़ाम्स की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है ये चैनल। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। Thank you.